राजधानी राइपूर में अंतराजी अमन गैंग के चार शूटर गिरफतार होने को लेकर सीम साई ने प्रतिक रिया दी है। आपको बता दे कि सीम साई ने पुलिस के जवानों को बधाई दी और कहा कि एक अन्होनी घटना घटने वाली थी। उसका पुलिस ने परदा फाश कर दिया है। इसके आगे उन्होंने कहा कि जब से हम लोग सरकार में आए हैं तब ठीक चल रहा है। इसी क्रम में बेवित्रा हाज़से को लेकर मुख्यमंतरी विश्रोंदेव साई ने कहा कि घटना बहुत दुखद है। जिसमें एक ही डेट बॉडी मिली हैं उन्होंने कहा कि बाकी आठ लोगों की बॉडी ढून रहे हैं। मामले की जांच हो रही है हम पीडिक परिवार के साथ है। हम बदाई देना चाहेंगे हमारे पूलिस के जवानों को जिन्होंने एक जो अन्होनी घटना घटने वाली थी उसको समय रहते उसका परदा पास कर दिये। जब से हम लोग सरकार में आए हमको लगता है कि सब कुस ठीक ठीक चल रहा है। देखें घटना बहुत दुखद है और उसमें एक डेट बोडी मिला है। बाकी आठ लोग उसमें मिसिंग हैं। उनका पता लगाया जा रहा है। वो सकता है मलवा में दबे हो या फिर बलास्ट हुआ तो शरीर का जो बोडी पार्ट से वो कहीं चितर विदर भी हो गया हो। लेकिन इस पर बहुत जल्दी मनलब काम कर रहे हैं। और सरकार के तरफ से जो मिद परिवार हैं उनको पांचला की घुसना किये हैं। जो हैल हैं उनको 50,000 की घुसना किये हैं।